जहिन सातियों स्वागत है आपका यूटूब चैनल कनहिया जीयस वर्ड में दोस्तों यदि आप भी BPSC की तैयारी करने के बारे में सोच रहे हो या फिर आपको जानना हो कि BPSC किस प्रकार से एक्जाम लेता है इसका एक्जाम पैटरन क्या है, सलेबस क्या है और इस वर्यारी के 68 BPSC में एक बहुत बड़ा चेंज देखने को मिला है या बदलाव आखिरकार क्या किया है, इस सब के बारे में यदि आप भी डिटेल से जानना चाते हैं तो वीडियो को सुरू से लेकर के लाश्ट तक जरूर देखिए, आपका एक भी डाउट नहीं बचेगा तो चलिए, और दोस्ति यह दिए आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप में सब्स्राइब वाला बटन होगी, उसको दबा देना है और एक घंटा का निशान आएगा, उसको भी दबाते हुए चलना है और लाइक के बटन को भी दबा देना है और वीडियो जैसा भी लगे, आप नीचे एक बार कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसा लगा अभी हाल ही में, और 60 भी BPSC का जो एक्जाम पैटन यानि की बैकेंसी भी आ चुकिए टोटल 281 पद इसमें दिया गया है, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे देखिए BPSC, यानि की बिहार पब्लिक सर्विस कमिसर जो कि बिहार का सबसे बड़ा एक्जाम माना जाता है राजिका इसमें परिच्छा के टोटल 3-4 होते हैं पहला होता है प्रिलिम्स, एक-एक के बारे में हम आगे डीटेल से चर्चा करेंगे निगेटिव मार्किंग है कि नहीं, कितने कोश्चन आते हैं, कितने पर लगबग सेलेक्षन हो जाता है सब के बारे में हम चर्चा करेंगे तो देखिए पहला चर्ड होता है BPSC का प्रिलिम्स, यानि की प्रारंबिक परिच्छा इसमें टोटल 1.500 कोश्चन आते हैं और 1.500 नमबर के रहते हैं यदि आपका इसमें सेलेक्षन हो जाता है, दस गुना के लिष्ट में आ जाते हैं तब आपको मेंस एक्जाम के लिए बुलाया जाता है मेंस एक्जाम यानि की मुख्य परिच्छा इसमें आपको कापी और पेन पर लिखना होगा, लिखित परिच्छा होगी इसमें टोटल 4 पेपर होते हैं और यह 900 मार्स का होता है और इसी से आपकी मेरिट बनती है मेंस परिच्छा में प्रिलिम्स का कोई भी रोल नहीं रहता है, इसका कोई भी नमबर नहीं जूड़ता है तो मेंस क्लियर करने के बाद धाई गुना कंडिडेट को बुलाया जाता है इंटर्विव के लिए इंटर्विव होता है टोटल 120 मार्स का, तो 900 प्लस 120 यानि की 1020 नमबर से आपकी मेरिट बनती है और इंटर्विव के बाद फाइनली आपका सेलेक्शन हो जाता है तो चलिए देखते हैं कैसे कैसे क्या इसका सलेबर से कैसे होता है आपको बताओगा 68 BPSC का आभी नोटिफिकेशन आ गया है इसका नोटिफिकेशन डीटेल्स यदि आप पढ़ना चाहते हैं तो हमने अपने टेलिग्राम चैनल कनहिया जियस वर्ल पर उसको डाल दिया है आप लोग वहां से भी जाकर डीटेल पढ़ सकते हैं और बाकी यहां पर हम तो बताएंगे टोटल 281 पत के लिए वैकेंसी इस बार निकाली गई है 2013 के लिए और इसमें योग गिता कहरती है तो ग्रेजुएसन यानि आपको नार्मली B.A.B.C. या फिर इंजिनरिंग कोई भी नार्मल ग्रेजुएसन होना चाहिए या इसके समकक्ष होना चाहिए इसमें उम्र जो मांगी गई है 18 वर्स 2022 से आपकी उम्र 20 साल या 21 साल या 22 साल होनी चाहिए अब तीनों मतलब देखे कई सारे पोस्ट हैं तो सभी पोस्टों के लिए अलग-अलग है मैक्सिमम के लिए 21 वर्स आपका होना चाहिए बाकी आपको नोटिफिकेशन में डीटेल्स मिल जाएगा फीस की बात करें तो 600 रुपिया सामानने लोगों से और बिहार के यदि आप एस्टी ऐसी हैं तो आपसे 1500 रुपिया लिया जाएगा और बिहार के महिला आएं तब भी आपसे 1500 रुपिया लिया जाएगा ठीक है तो यह बेसिक जनकारी हो गई बाकी आपको हम डीटेल्स टेलिग्राम चैनल पे प्रवाइट करा देंगे देखिए इसमें पहला जो एक्जाम होता है PPSC में निगेटिव मार्किंग अनिवार एक कर दिया गया है निगेटिव मार्किंग होगा लेकिन कितना का होगा यह अभी क्लियर नहीं है और इसका जो परिच्छा होता है यह आफ लाइन मोड में परिच्छा howता है यानि कि जो ऐसा OMR सीट होता है गोला बढ़ने वाला इस प्रकार से परिच्छा होता है अब देखे निगेटिव मार्किंग का इसमें क्या रोले तो हम थोड़ा नोटिफिकेशन के उपर चलते हैं देखिए यहाँ पर जब नोटिफिकेशन आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर निगेटिव मार्किंग कैसे किया जाए यहाँ पर देख सकते हैं आप तीनोचरण लिग दिया है तो तीनोचरण का हिंदी अनुवाद भी हमने यहाँ पर कर लिया है ठीक है तो यहाँ पर लिखा है तीनों में से कोई एक हई देखिए यहाँ पर कर रहा है कि इंडिका या नकारात्मक अंकन सभी वर्गों के लिए उनकी कठनाईयों के सापेक्ष अस्तर के अनुसार अनुपातिक रूप से चुने गए प्रश्णों की समीती संख्या कुछ ही प्रश्णों पर होनी चाहिए उधारण के लिए 150 प्रश्ण में से 50 प्रश्ण अर्थात 1 बटा 3 पर नक खंड से 1 बटा 3 प्रश्णों का चेयन किया जाएका ऐसे प्रश्ण चैनित प्रश्णों के सही उत्तर के लिए 2 अंक और गल्ट उततर के लिए 1 बटा 2 अंक होंगे तो इसमें कहा रहा है कि डिर्ट सो कोस्चन है उसमें से जो अनुपातिक रूप से कठिन प्रशन होंगे 50 प्रशन पर निगेटिव मार्किंग किया जाए या फिर यहां पर दूसरे नंबर का दे रहा है उपर के अनुसार है एक लेकिन ऐसे चैनित प्रशनों में सही उत्तर के लिए एक अंक और गलत के उत्तर के लिए एक बटा चार अंक होना चाहिए या फिर आप तीसरा चाहते हैं कि सभी प्रश्णों पर समान रूफ से नकारात्मक अंकन किया जाना चाहिए इस इस्तिती में सही उत्तर के लिए एक अंक यानि कि जे निगेटिव मार्किंग है तो इन तीनों में से कोई एक आपको चुनना है ठीक है लेकिन निगेटिव मार्किंग होगा इतना कनफर में आप जान लेजिए तो देखिए हमने prelims exam के बारे में बता दिया अब बढ़ते हैं mens prelims हमारा हो गया clear अब बढ़ते हैं mens की तरफ तो देखिए mens में total चार exam होते हैं चार exam मतलब चार paper होते हैं पहला paper होता हिंदी का हिंदी total 100 number कियाती है और इसमें बस qualifying 30 number आपको लाना होगा 100 में से 30 number ला दिया हैं आप qualifying हैं इसका कोई भी number इसमें नहीं जूड़ता है ठीक है केवल qualifying होता है उसके बाद होता है पहला paper होता है दूसरा paper होता है GS1 GS1 300 number का होता है और 3 गंटे का time इसमें दिया जाता है ठीक है इन सबी paper हो में 3 गंटे का time दिया जाएगा उसके बाद होता है GS paper number 2 आप इसमें क्या-क्या syllabus आता है उसके बारे में भी हम अभी आगे चर्चा करेंगे GS paper 2 यह भी 300 number का होता है 3 गंटे का इसमें समय दिया जाता है उसके बाद होता है optional यानि कि आपको कोई अपना एक विसे चूच करना होगा जो भी आपका मजबूत हो फेवरेट हो आप कई सारे लोग यहां पर कहते हैं कि हमने graduation में मालीजे भूगोल लिया है तो क्या इसमें optional change कर सकते हैं हम इतियाज चाहें तो ले सकते हैं जी हां ले सकते हैं कोई भी optional आप ले सकते हैं जितना भी विसे दिया रहेगा उसमें से तो optional paper भी 300 number का होगा तीन गंटे का time दिया जाएगा total होगा कितना 900 mark सा 900 mark से ही merit बनेगी प्लस 2020 आपका interview का इसमें जोड़ा जाएगा ठीक है अब देखे हमारा mens में भी आपने clear कर लिया अब देखे मेंस के लिए कितना बुलाए जाता है prelim से इस बार लिखा है कि prelim से 10 गुना लोगों को mens के लिए बुलाए जाएगा मेंस में जितने लोग पास होंगे इसका धाई गुना यानि कि धाई गुना इंटर्विव के लिए बुलाए जाएगा इंटर्विव टोटल होगा 120 मार्स का यानि कि 120 नंबर का होगा टोटल जो मेरिट लगेगी 900 यानि कि 900 मेंस का 120 इंटर्विव का टोटल 1020 नंबर पे आपकी मेरिट लगेगी इसमें से ही आपकी merit लगे selection होगा ठीक है अब देखे कितना नंबर पर होता है तो यह तो आगी की बात होगए हम बाद में बात करेंगे ठीक है देखे प्रिलिम्स में जनरली क्या होता है इसमें प्रिलिम्स में जनरली सव नंबर से उपर पर ही merit बनता है इस बार तो जनरल वालों की 113 के लगभग गई है तो मानक चलिए इस बार निगेटिव कर दिया तो सव के करीब यदिया अपलाएंगे सव 110 तब आपका selection हो सकता है अब देखे यहाँ पर syllabus की बात कर लें यहाँ पर प्रारंबीक परिच्छा है यानि कि जो प्रिलिम्स के ही है उसमें जो समान इध्यन है उसका syllabus है जनरली क्या होता है कि जैसे UP हो गया अन्य राज्यों में प्रिलिम्स में दू पेपर होते हैं पेपर एक पेपर दो लेकिन बिहार PCS में केवल एक ही पेपर होता है प्रिलिम्स का तो इसमें देखिये क्या क्या पूछा जाता है समान विग्यान यानि कि इसमें राष्टी प्रमुक भोगोलिक प्रभाग तथा यहां की महतोपूर नदियां भारत की राज ब्योस्ता और आर्थिक ब्योस्ता आजादी के पश्चात का बिहार की अर्थ ब्योस्ता के प्रमुक परिवर्तन यानि कि आजादी के बाद बिहार की अर्थ ब्योस्ता में क्या क्या परिवर को जाचने वाले प्रश्ण जैसे समान विज्ञान के अंतरगत दैनिक अन्बाव तता प्रेक्षड से संबंदिद विश्यों सहित विज्ञान की समान जनकारी का परिबोध में ऐसे प्रश्ण पूछे जाएंगे जिसकी किसी भी मतलब सिच्छित व्यक्ति से अपेक्षा की जा सकती है इतियास के अंतरगत समाजिक आर्थिक और राजनेतिक परिप्रेच्च में विज्ञान की समान जनकारी है तू विज्ञान जिया जाएगा परिच्छार्थियों से यह आसा की जाती है वे बिहार के इतियास की मुझ के गटनाओं से परचित होंगे भूगोल वि भारती योजना के समद्ध में जानकारी भारत के राश्टी आंदोलन उनीश्वी सतादी के पुनरुथान के बारे में और यह सब यहां पर प्रश्ण यहां से प्रिलिंस परिच्छा में पूछा जाएगा ठीक है जितना स्लेवस लिखा इसी से पूछा जाएगा अब बाक फिल्ट होगा यदि this में यदी आप सो नंबर लाएं 1 में थीजाली तो आप इसमें बाकि इसका कोई नंबर वगणि जुड़ता हैं दूसरा खरता है यहां पर शमाने अध्ययन शमाने अध्यान अध्यान में दो पेपर होते हैं और GS PPER 2 तो GS PPER 1 में क्या पूछा जाता है आदुनिक भारत का इतियास और भारती संस्क्रिती राष्टी तथा अंतराष्टी मत की तथा वरतमान गठणा है यानि कि जो करेंट अफेयर में international relation और राष्टी तथा अंतराष्टी मत की वरतमान गठणा है सांखी की विसले सर्थ था आरेखन का चित्रण यह दूसरे पेपर में पूछा जाएगा अब जो यहाँ पर तीसरा पेपर होगा इसे कहते हैं GS पेपर 2 ठीक है इसमें क्या क्या पूछा जाएगा तो भारत की राजव्योस्ता भारत की राजव्योस्ता और भारत का भूगोर ठीक है तो यह सब आप देख सकते हैं यह सब GS पेपर 2 में पूछा जाएगा आप इसे पूस करके पढ़ लिजिए गए या इसका PDF अबने टेलिग्राम चैनल पर भी कनहिया GS World टेलिग्राम चैनल पर उपलब्द करा दिया है बाकि इसको पढ़कर सुनाए लगेंगे तो वीडियो हो जाएगा बहुत लंबा अब इसके बाद दिखे यहाँ पर मेंस एक्जाम तीसरा एक्जाम यानि कि जो GS पेपर 1 हो गया GS पेपर 2 हो गया अब उपसनल पाशता है इनमें से आवए एक बिशार को चूज कर सकते हैं जैसे किरसी विज्ञान पुसपालन मानो विज्ञान वनसपती विज्ञान रसायन विज्ञान सिविल इंजिनिरिंग वारीजी सास्त्र और सास्थ विद्धूत इंजिरिंग भूगोल भूविज्ञान इतिहास आपका ग्रेजुएशन में कोई भी सब्जेक्ट रहा हो यदि आप इसमें से कोई आपसनल लेना चाहें तब भी ले सकते हैं या जरूरी नहीं है कि जो आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए इतिहास विदी यानिकी प्रबंद गड़ित यांत्रिक इंजिनिरिंग यानिकी म якіनिकल इंजिनरिंग दर्सन साश्त्र भाउतिकी राजिन्एतिक विझ्ञान मनु विझ्यान उसके अलमां यहां पर लोगपरसेशन समाश साश्त्र सांक नेकि Ce कि प्राडिव चूज कर सकते हैं और यह आपको कब चूज करना रहेगा जब आप फार्म बरेंगे तब ही यहाँ पर आपको चूज करना होगा तो उम्मीद है अभी तक आप वीडियो देख रहे हैं तो आपको पूरा समझ में आ गया होगा बीपियसी का एक्जाम पैटर्न क्या होता है सलेबस क्या होता है बाकि यह और सटमी बीपियसी का नोटिफिकेशन है यदि आप इसको लेना चाहते हैं और डिटेल पढ़ना चा रहना है और नीचे कमेंट करके बता देना है वीडियो कैसा लगा बाकि अभी तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जैहिंदर